हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब? I hope काफ़ी अच्छे होंगे। मैं प्रमोद अग्रहरी आप सभी लोगों का engineers adda पर स्वागत करता हूं और मैं यहां पर आप लोगों के लिए एक न्यूज़ लेकर आया हूं कि uprvunl की आज से फॉर्म फिलिंग स्टार्ट हो गई है और आप लोग जितनी जल्दी जल्दी हो सके फॉर्म फिल करना स्टार्ट कर दीजिए, क्योंकि लास्ट में कुछ आपको प्रॉब्लम्स हो सकती हैं कि सर्वर प्रॉब्लम हो जाए या कुछ ऐसे हो जाए। और उसके साथ साथ उसका जो सबसे बड़ा चीज़ है, यहाँ पर मैं आपको पूरा डिटेल सोल्यूशन बताऊंगा कि पूरे डिटेल के साथ क्या फोटो की साइज़ होनी चाहिए, सिलेबस क्या होगा, पेपर कितने मार्क्स का होगा, उनका पैटर्न क्या होगा, कितने पेपर सी बी टी वन होगा, टू होगा, इंटरव्यू होगा और नहीं होगा, लास्ट डेट कब तक है, सारा कुछ हम यहाँ डिस्कस करेंगे। कौन से लेवल का होगा, क्योंकि यहाँ कौन से पे ग्रेड का होगा फॉर्म, मतलब आफ्टर सिलेक्शन आपका कौन सा होगा, क्योंकि आप लोग जितने जल्दी जल्दी हो सके यार डियर तैयार हो जाइए। वैकेंसी बीस हो पच्चीस हो डजेंट मैटर, आपको तो एक, एक सीट से मतलब है ना यार, आपको तो बस एक सीट से मतलब है। देखिए <clears throat> अगर आपकी तैयारी बढ़िया है, आपने मेहनत किए हैं, तो I hope आप सेलेक्ट होंगे। वह एक वैकेंसी भी आएगी तो एक वैकेंसी में भी आप सेलेक्ट होंगे अगर आपकी तैयारी बढ़िया है तो। और अगर तैयारी नहीं बढ़िया तो अगर पाँच हज़ार भी वैकेंसी आएगी तब भी नहीं होंगे। और तैयारी करने के लिए आपको मेहनत करनी पड़ेगी और तैयारी करने के लिए आपको किसी न किसी इंस्टीट्यूट से जुड़ना पड़ेगा। तो आप लोगों के लिए एक बेहतरीन मौका है कि आप लोग engineers adda से जुड़ें और अपने तैयारी में ना एक बूस्टअप का काम करवाएं। और यहाँ पर सारी फैकल्टी हैं, जो भी फैकल्टी आप लोगों के लिए बेस्ट गाइडेंस प्रोवाइड करवाएंगी, उनके गाइडेंस में आप लोग पढ़ाई करिए। जैसे यहाँ पर हम डिस्कस करते हैं क्या क्या है इसका, कि यहाँ पर uprvunl की जो वैकेंसी है, uprvunl की जो वैकेंसी है, uprvunl की जो वैकेंसी है, uprvunl में देखेंगे कि यहाँ पर कितने, यहाँ पर यहाँ पर देखिए आपकी सीट कितनी है। यहाँ पर अवर अभियंता JE की अगर वैकेंसी देखा जाए, JE की जो वैकेंसी है यहाँ पर ये देख रहे हैं कि यूआर की नाइन सीटें हैं और नॉन क्रीमी ओबीसी की नाइन सीटें हैं, एससी की आपकी सिक्स सीटें हैं, एसटी की आपकी वन सीटें हैं एंड ईडब्ल्यूएस की आपकी टू सीटें हैं। टोटल इसको यहाँ पर देखा जाए ट्वेंटी एट, ट्वेंटी नाइन सीटें हैं। कितनी? ट्वेंटी एट या ट्वेंटी नाइन सीटें हैं। ट्वेंटी नाइन सीटें यहाँ पर आपके JE की हैं। किसकी? सिविल इंजीनियरिंग JE की हैं। और इसके बाद यहाँ पर आप ये देखेंगे कि यहाँ पर जो ये ले, लेवल लिखा हुआ है आपका अभियंता लेवल, तो यहाँ पर ये भी देख लेते हैं, मैं आपको बता, यहाँ और, और एक फार्मासिस्ट की भी वैकेंसी है। ओके, सिविल अवर अभियंता प्रशिक्षु जानपद लेवल सेवन लेवल की होगी, तो आपका ये चवालीस हज़ार नौ सौ पड़ेगा, जो उत्तर प्रदेश उत्तर प्रदेश राज्य विद्युत उत्पादन नियम के द्वारा नियमानुसार लागू होंगे। ओके, तो यहाँ तक आप देख पा रहे होंगे। इसके बाद इनका एज क्या होगा, एज क्राइटेरिया इनका क्या है, एज क्राइटेरिया आयु की गणना जो होगी ना, ये भी देख लीजिए, जो आयु की गणना आपकी होगी एक सेवन एक सात दो हज़ार बाईस से होगी, एक सात दो हज़ार बाईस से होगी। और इसकी जो मिनिमम एज है एटीन ईयर, मैक्सिमम जो है वो फोर्टी ईयर गिवन है, यहाँ मेंशन किया गया है। ओके, और यहाँ पर आपको मैं ये भी बता दूं इसके बाद क्या है कि हाँ, इनके कौन कौन लोग इसको अप्लाई कर सकते हैं, ये भी आप लोग जान लीजिए कौन कौन से लोग अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर हिंदी इन देवनागरी स्क्रिप्ट में होना चाहिए। If the candidate has not passed high school the equivalent examination Hindi he is clear the exam conduct by registrar, मतलब थ्री ईयर डिप्लोमा आपका होना चाहिए। फाइनली आप ये समझ लीजिए, बाकी चीज़ें क्या करेंगे, थ्री ईयर डिप्लोमा आपका होना चाहिए सिविल इंजीनियरिंग से, from institute recognise by the state government, समझ गए ना, स्टेट गवर्नमेंट में थ्री ईयर का डिप्लोमा होना चाहिए। ओके, थ्री ईयर का ही यहाँ डिप्लोमा है आपका, थ्री ईयर का ही मान्य होगा। इसके बाद देखें कि और इसमें क्या क्या है। आवेदन शुल्क के बारे में बात किया जाए, ये तो फार्मासिस्ट का हो गया, अवर ये अवर अभियंता का भी है। अवर अभियंता का आपका एट ट्वेंटी सिक्स रुपये का होगा, जीएसटी सहित है ये। ओके, यह सब अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति श्रेणी जो मूल निवासी हैं उनके लिए ये होगा आपका। दिव्यांगजन के लिए कितने होगा, ट्वेल्व रुपये का होगा, और अन्य श्रेणी के लिए कितना होगा, ग्यारह सौ अस्सी रुपये का फॉर्म आपका होगा। ओके, और इसके बाद हम आगे और चलते हैं, आगे और चीज़ बता देते हैं। पाठ्यक्रम चयन प्रक्रिया क्या होगी, ये आपके लिए सबसे ज़्यादा जरूरी है, ये आपके लिए जानना सबसे ज़्यादा जरूरी है कि पाठ्यक्रम एवं प्रक्रिया क्या होगी इसका। जैसे यहाँ पर देखा जाए कि क्या होगा, यहाँ पर अगर देखा जाए कि फर्स्ट में पहले तो आपको बता दूं, ये सीबीटी कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा, सिंगल पेपर होगा और उसी पेपर के आधार पर आपकी मेरिट बना दी जाएगी, उसी से आपका सिलेक्शन होगा। जैसे यहाँ पर देखा जाए और ऑब्जेक्टिव आएंगे 150 क्वेश्चन आएंगे, 150 क्वेश्चन आएंगे, और जो माइनस मार्किंग होगी वो आपकी वन फोर्थ होगी, जो माइनस मार्किंग होगी, निगेटिव मार्किंग होगी वो आपकी वन फोर्थ होगी। ओके, तो एक बार फिर से डिस्कस कर देता हूं आपको कि यहाँ पर जो आपका जो पेपर होगा ना, सीबीटी पे होगा, सीबीटी कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा, तीन घंटे का पेपर होगा आपका। ओके, और अनुसूचित जनजाति के लिए ट्वेंटी एट परसेंट एवं अन्य अभ्यर्थियों के लिए न्यूनतम थर्टी थ्री परसेंट आपको अंक लाना होगा। एंड प्रथम प्रश्न, प्रथम भाग में क्या है कि सिविल इंजीनियरिंग का ही होगा, जो प्र, जो प्रश्न पत्र होगा आपका, डेढ़ सौ क्वेश्चन वहां पर होंगे और हर क्वेश्चन एक नंबर का होगा और उसमें निगेटिव मार्क्स कितना होगा, वन बाई फोर्थ होगा। ओके, और द्वितीय भाग में पचास ऑब्जेक्टिव पेपर होंगे जिसमें से हिंदी आपका आएगा, सामान्य ज्ञान आएगा, जनरल नॉलेज आएगा एंड रीजनिंग आएगी। ओके, यहाँ से भी क्वेश्चन होंगे और यहाँ भी एक नंबर का क्वेश्चन होगा, वन बाई फोर्थ उसके ऋणात्मक के लिए, निगेटिव के लिए होगा। ओके, तो यहाँ पर भी आप देख लीजिए और देख के समझ पाए होंगे कि डेढ़ सौ पहला दो पेपर होगा, एक भाग में।
एक जो एक पेपर होगा उसमें डेढ़ सौ क्वेश्चन तो आपके क्या होगा, सिविल इंजीनियरिंग होगा और उसमें पचास क्वेश्चन आपका नॉन टेक्निकल होगा। और इसके बाद प्रक्रिया क्या होगी, इनकी कम सीबीटी आधारित होगी और इसमें इसी के अनुसार मेरिट बनाई जाएगी और इसमें कुछ ज़्यादा है नहीं। ओके, अब यह आप तो जान गए कि मतलब आपका सिलेबस क्या होगा, ये सारा कुछ आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट था। और जो भी प्रमाण पत्र थे आप ये भी देख सकते हैं, फोटो आपकी क्या होनी चाहिए। सीबीटी परीक्षा के समय आपको प्रवेश पत्र, पासपोर्ट साइज फोटो, ये सारा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, ठीक ना, ये सारा कुछ आप देख लीजिएगा। और हाँ, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन तो इसके लिए तो मैं अलग सेपरेट वीडियो बना दूंगा। और अभी इसके लिए फॉर्म फिलिंग के लिए क्या क्या और चाहिए ये आपको बता देता हूं मैं। तो हाँ, फोटो के लिए देख लीजिए, क्योंकि आपको फोटो इमेज के लिए बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। फोटोग्राफ इमेज के लिए आपकी तीन वीक से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए फोटो, ओके। और लाइट बैकग्राउंड होना चाहिए पिक्चर के, और कलर पिक्चर होनी चाहिए आपको भी, colour picture and right light background and not older than three week, तीन वीक से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। और इसकी साइज जो ना ट्वेंटी टू फिफ्टी के बी की होनी चाहिए। और ये किस फॉर्मेट में होना चाहिए, जेपीजी के फॉर्मेट में या जेपीईजी के फॉर्मेट में होनी चाहिए, ओके। और साइन भी देख सकते हैं व्हाइट पेपर में विद ब्लैक इंक पेन से होना चाहिए, किसमें ब्लैक नहीं तो आपका फॉर्म ना कैंसिल हो सकता है। ये सब छोटी छोटी बातें हैं जो आप लोग ध्यान नहीं देते, बाद में क्या होता है जब फॉर्म कैंसिल फॉर्म कैंसिल होता है तब आपको प्रॉब्लम होती है। और इसकी जो साइज होनी चाहिए ना टेन टू ट्वेंटी के बी की आपकी साइज होनी चाहिए, ओके। तो ये फॉर्म कब से आपका स्टार्ट होगा अभी आपको बता देता हूं मैं आपका। देखिए फॉर्म ना आज से स्टार्ट हो रहा है, ऑनलाइन फॉर्म प्रारंभ करने की तिथि कब से है, twenty nine eight and twenty twenty two को, और लास्ट डेट कब है, उन्नीस सितंबर की इसकी लास्ट डेट है, ओके। तो आप लास्ट डेट का इंतजार मत करिएगा, जितनी जल्दी जल्दी हो सके फॉर्म फिल करिए और अपनी तैयारी में लग जाइए, क्योंकि आपको भी पता तैयारी एक दिन में नहीं होगी, तैयारी आपको करनी पड़ेगी और तैयारी में रातों को जगना पड़ता है, नींदों को खराब करना पड़ता है, ओके। तो यहाँ पर मैं और आपको बता दूं, अगर और अपनी आप तैयारी करना चाहते हैं और ये तैयारी से आप अगर जुड़ना चाहते हैं और आपको अगर ऐसा लग रहा है कि नहीं हमको तैयारी करनी चाहिए, तो आप बिल्कुल तैयारी कर सकते हैं। और कैसे तैयारी करेंगे ये आपको बता दूँ, आप ऐसे यहाँ से अड्डा टू फोर ट्वेंटी फोर सेवन में जाएंगे एंड इसके बाद आप लोग आल कोर्सेज में जाएंगे। आल कोर्सेज में जाने के बाद क्या है, गेट और इंजीनियरिंग एग्जाम में इंजीनियरिंग का महापैक आप परचेज करेंगे। क्योंकि मैं महापैक इसलिए बोलता हूं क्योंकि अगर आप महापैक परचेज कर लेंगे ना, इसमें आपको बहुत कुछ ज़्यादा मिलेगी, बहुत कुछ ज़्यादा चीज़ें मिलेंगी आपसे सब्जेक्ट से रिलेटेड। देखिए पहले तो S S C JE, MP PB का एग्जाम, एसएससी का एक एग्जाम एंड यूपी ट्रिपल एससी का एग्जाम, UPRVUNL का एग्जाम, सारे एग्जाम यहाँ पर इंक्लूड होंगे, ओके। और आप ये देखेंगे कि आपको यहाँ कितने कम प्राइस पे, अफोर्डेबल प्राइस पे आपको प्रोवाइड कराया जा रहा। जैसे आप सिविल का लीजिए, सिविल के देख लेते हैं, जैसे यहाँ पर कितने का सोलह हज़ार करीब का दिखा रहा। जैसे आप ऑफर पे जाएंगे तो आपको इतने में नहीं परचेज करना, ओके। आपको न तो यमी सेवेंटी फाइव लगाना है, ना तो फ्लैश फिफ्टीन परसेंट लगाना है। मैं यहाँ बताता हूँ कि आपको कोड कौन सा लगाना है। अगर आप यहाँ वाई फाइव सेवन नाइन अगर यूज करेंगे, क्या कोड यूज करना है, वाई फाइव सेवन नाइन। अगर आप कोड यूज करते हैं ना तो आप ये देख सकते हैं कि यहाँ पर आपका कोड कितने कितने का आपका पड़ जा रहा, थ्री सिक्स सेवन एट का। और बता दूं ये इससे भी कम में मिलेगा। कम मिलेगा जब आप अड्डा का ऐप डाउनलोड करके करेंगे ना, तब ये नियर अबाउट पैंतीस सौ रुपये का पड़ेगा। तो ये भी आप ध्यान दे सकते हैं। तो आपको कोड क्या यूज करना है, एक बार वाई फाइव सेवन नाइन आपको कोड यूज करना है, ये जरूर याद रखिएगा, नहीं तो आपको कोर्स उतने का ही पड़ेगा, तो कोई मतलब होगा नहीं बिना मतलब का पैसा बर्बाद करने से, जब हम आपको प्रोवाइड ही करवा रहे हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि डबल वैलिडिटी अभी आज ही है, अभी डबल वैलिडिटी आ गई है, आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं जितनी जल्दी जल्दी हो सके, क्योंकि बहुत शॉर्ट ड्यूरेशन के लिए होता है। और यह गया तो अभी देखिए ना सेम प्राइस है, पैंतीस रुपये में यहाँ पर आपको ट्वेंटी फोर मंथ का मिल रहा, समझ रहे हैं ना, पैंतीस रुपये में आपको कितना चौबीस महीने का मिल रहा है, नहीं तो आज कल के बाद तो फिर से बारह महीने का हो जाएगा। और यहाँ पर डबल वैलिडिटी है, सिक्स मंथ वाले के लिए भी वो डबल वैलिडिटी आपका वन ईयर का हो जाए। तो मैं आपको ये भी बता देना चाहता हूँ कि यहाँ पर और क्या क्या आपको मिलेगा महापैक के अंदर। महापैक के अंदर आपको live classes, test series, revision book, all e book मिलेंगी। और देखिए कौन कौन से यहाँ पर एग्जाम शामिल हैं, क्यों हम आपको महापैक के लिए प्रमोट करते हैं, क्योंकि कई बच्चे पहले गलती कर देते हैं, फिर इसके बाद फ़ोन करते हैं कि सर हमसे गलती हो गई, तो दो चार पाँच सौ की बात होती है, बहुत ज़्यादा की बात तो होती नहीं। एसएससी जेई भी है यहाँ पर आपका, एसएससी जेई भी है, डीडीए जेई भी है, एमपीपीबी भी है, आरआरबी जेई, यूपीपीसीएल, यूपीपीएससी AE, UPSSC J, UPRVUNL, सारे यहाँ पर आपका पूरा का पूरा आप जितने भी एग्जाम होते हैं आपके जेई लेवल के, एई लेवल के कुछ एग्जाम, वो सारे यहाँ पर इंक्लूड होते हैं। तो आई होप आपको वीडियो पसंद आई हो। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं आपसे पाँच बजे सेशन पे। Okay, bye bye, take care.